Hello guys, welcome to my channel EXAM STORE. Friend, आज हम लोग हिंदी के जो रस होते हैं उसको पढ़ने वाले हैं। तो जो भी UPBOARDS के हैं, कक्षा क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के, वो लोग उनमें हिंदी में रस के बारे में पूछा जाता है और इसका अस्थायी भाव भी पूछा जाता है, तो हम लोग उसको विस्तार से पढ़ने वाले हैं। और जो लोग मैथ पढ़ना चाहते हैं उसका मैं वीडियो डाला हुआ हूँ, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रस, रस को सबसे पहले जान लेते हैं। काव्य को पढ़ते या सुनते समय हमें जिस आनंद, आनंद की अनुभूति होती है उसे ही रस कहा जाता है। रस किसे कहा जाता है? जो जिस भी चीज़ को हम लोग पढ़ते हैं जिससे आनंद मिले, खुशी मिले, उसी को हम लोग क्या कहेंगे? काव्य कहेंगे या रस कहेंगे। रस के बिना काव्य का अस्तित्व नहीं, अस्तित्व नहीं है। जैसे प्राण के अभाव में शरीर व्यर्थ है। ओके, अब रस और उनके अस्थायी भाव जान लेते हैं। रस कितने प्रकार के होते हैं? रस टोटल नौ प्रकार के होते हैं और उनके अस्थायी भाव पूछा जाता है एग्जाम में। तो देखिए कैसे आपको करना है। जैसे श्रृंगार रस का अस्थायी भाव होता है रति, वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह, रौद्र रस का स्थायी भाव होता है क्रोध, बीभत्स रस का स्थायी भाव होता है जुगुप्सा, अद्भुत का होता है विस्मय, शांत का होता है निर्वेद, हास्य रस का होता है हास, भयानक रस का होता है भय, करुण रस का होता है शोक। ओके, टोटल अस्थायी भाव की संख्या कितनी है? नौ मानी गई है, इसे ही नौरस मानते हैं। ओके गाइस, आगे अब हम लोग देखते हैं अस्थायी भाव की संख्या टोटल नौ मानी गई है, अतः मूलतः नौ रस नहीं माने गए। रति के तीन भेद भी माने जाए, जिससे दाम्पत्य रति, वात्सल्य रति, भक्ति संबंधी रति, इन तीनों से ही क्रमशः श्रृंगार, वात्सल्य एवं भक्ति रस की निष्पत्ति होती है। अब रस के अवयव पढ़ेंगे, यानी रस के अंग पढ़ेंगे कितने होते हैं, तो रस के मुख्य चार अंग होते हैं। कौन कौन से होते हैं उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। फर्स्ट होता है दोस्त अनुभाव, सेकंड विभाव, तीसरा होता है संचारी भाव, चौथा होता है अस्थायी भाव। अनुभाव, अनुभाव को कैसे लिखना है? जो अनुभाव से देखिए नाम से ही पता चलता है भाव का बोध कराएगा, तो भाव का बोध कराने वाले कारण को ही हम लोग क्या कहते हैं? अनुभाव कहते हैं। ये भी चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? वाचिक, कायिक, सात्विक और आहार। और किस प्रकार के भाव? अश्रु हो जाए, संवेद हो गए, रोमांच आदि का अनुभव करा, उसी को हम लोग क्या कहेंगे? अनुभाव करेंगे। ओके, अब इसका विभाव पढ़ते हैं हम लोग। विभाव, देखिए विभाव क्या होता है, ये भी एग्जाम में पूछता है। विभाव, जिन कारणों से भाव की उत्पत्ति होती है उन्हें विभाव कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। अब हम थर्ड पढ़ते हैं संचारी भाव। संचारी भाव क्या होता है? अस्थाई भाव को पुष्ट करने वाले संचारी भाव कहलाते हैं। किसको? अस्थाई भाव को पुष्ट करने वाले को हम लोग संचारी भाव कहते हैं। ये सभी रसों में संचरण करते हैं, इन्हें व्यभिचारी भाव भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन में पूछ सकते हैं व्यभिचारी भाव किसे कहा जाता है, तो आपको बताना है संचारी भाव को ही व्यभिचारी भाव कहते हैं। इनकी संख्या हम लोग कितनी मानते हैं? थर्टी थ्री मानी गई है। और इसके एग्जाम्पल है हर्ष, खुशी, चपलता, गर्व, ये सब क्या है? संचारी भाव है। अब हम लोग चौथा देखने वाले हैं अस्थाई भाव।
अस्थायी भाव क्या होता है? जो भाव हृदय में सदैव अस्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं। देखिए नाम के अनुरूप है अस्थायी भाव, जो भाव हृदय में अस्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं किंतु अनुकूल कारण पाकर उद्भूत हो जाते हैं, उन्हें अस्थायी भाव कहा जाता है। इनकी संख्या कितनी मानी गई है? इनकी संख्या अस्थायी भाव की संख्या नौ। अभी हम बताएं संचारी भाव की संख्या कितनी थी? थर्टी थ्री। अब इसके कुछ एग्जाम्पल है जैसे रति, उत्साह, क्रोध, जुगुप्सा, विस्मय, निर्वेद, हास्य, भय, शोक, अस्थायी भाव इत्यादि। अब हम लोग मेन पढ़ने रहे हैं रसराज। क्वेश्चन आया था रंग रस मतलब रसों का राजा किसे कहते हैं, तो ये गाइस आपको ध्यान में रखना है, रसों का राजा हम लोग श्रृंगार रस को कहते हैं। इसकी व्याप्ति सर्वत्र होती है। रति नामक इसका अस्थायी भाव होता है। तो श्रृंगार रस का अस्थायी भाव क्या होता है? रति होता है। विभाव आदि से संयुक्त होकर श्रृंगार रस में परिणत हो जाता है। श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। महाकवि ने लिखा है, भूली कहत नवरस सुकवि सकल मूल श्रृंगार। अब देखिए श्रृंगार रस का हम लोग दो भेद होते हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। कौन सा होता है? रति नामक अस्थायी भाव ही श्रृंगार रस में प्रयुक्त हो जाता है। ठीक है, जैसे क्या होता है श्रृंगार रस के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। जब नायक और नायिका के मिलने के प्रसंग में संयोग श्रृंगार होता है, जब दो नायक और नायिका आपस में मिलते हैं तो संयोग श्रृंगार होता है, और जब दो आपस में बिछड़ते हैं तो क्या हो जाता है, वियोग, मेरा वियोग श्रृंगार हो जाएगा। ओके गाइस, तो ये देखिए इसमें दिखा रहा है आपको पूरा लिखा हुआ भी। इसका क्या होता है, जब नायक और नायिका के मिलने के प्रसंग में संयोग श्रृंगार तथा उनके विरह यानी बिछड़ने में कौन सा होता है, वियोग श्रृंगार होता है। ठीक है, इनके अब इसका आश्रय हो जाएगा नायक, आलंबन विवाह हो जाएगा नायिका, उद्दीपन हो जाएगा नायिका की चेष्टाएं, और हाव भाव तिरछी चितवन मुस्कान, अनुभाव होता है कटाक्ष, आलिंगन हो जाएगा चुंबन आदि ये, और संचारी भाव हो जाता है लज्जा, हर्ष, चपलता। उदाहरण पर देखिए, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे भवनो हंसे देन कहे नट जाए। ओके गाइस, तो ये देखिए आपका ये एग्जाम्पल भी हो जाएगा श्रृंगार रस का। अब हम लोग सेकंड पढ़ते हैं वीर रस। तो वीर रस के बारे में जान लेते हैं, ये भी छोटा सा है। उत्साह नामक अस्थायी भाव ही वीर रस में परिणत हो जाता है। इसके अव्यय जो है अस्थायी भाव, वीर रस का अस्थायी भाव उत्साह मैं पहले भी बता चुका हूँ। आलंबन होता है शत्रु, आश्रय इसका होता है नायक या वीर पुरुष, उद्दीपन होता है युद्ध के बाजे, अनुभाव होता है अंगों को फड़कना या रोमांच। जैसे इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ो सिंह की दहाड़ो, तुम कभी रुको नहीं, तुम कभी झुको नहीं। तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, ये आप लोग लिख सकते हैं एग्जाम में। अब शांत रस आ गया। शांत रस को कैसे लिखना है इसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। शांत रस होता है निर्वेद नामक अस्थायी भाव विभाव आदि से संयुक्त होकर शांत रस की निष्पत्ति करता है। इसके जो अंग है निम्न है। अस्थायी भाव शांत रस का क्या होता है? निर्वेद। आलंबन क्या होता है? ईश्वर चिंतन, संसार की असारता, आश्रय क्या होता है? ज्ञानी व्यक्ति। उद्दीपन होता है सत्संग, दार्शनिक ग्रंथों का पठन आदि। संचारी होता है ग्लानि, उद्वेग, दैन्य और जड़ता। उदाहरण के लिए मनरे तन कागद का पुतला। क्या उदाहरण? मनरे तन कागद का पुतला, लागे बूंद बिनस जाए, छिन में गर्भ करे क्यों इतना। ओके, ये इसका एग्जाम्पल है। अब हम लोग पढ़ते हैं वात्सल रस क्या होता है। वात्सल नामक अस्थायी भाव है विभाव आदि के संयोग से वात्सल रस में परिणत होता है। इसके अव्यय जो है निम्नलिखित है। कौन से अस्थायी भाव होता है इसका? वात्सल रस का वात्सल्य। आलंबन होता है पुत्र या संतान। आश्रय होता है माता पिता। उद्दीपन होता है संतान के क्रियाकलाप। ओके, तो ये हो जाएगा आपका अस्थायी भाव। इसके एग्जाम्पल देख लिए। जसोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलराए मलहावे, जो सोई कुछ गावे। ये इसका एग्जाम्पल था। अब हम लोग पढ़ते हैं हास्य रस। किसी व्यक्ति के विकृत आकार, वेशभूषा, बाड़ी और चेष्टा से हास्य रस उत्पन्न होता है। यानी आप किसी विकृत आदमी को देख के जो आपके मन में भाव उठता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? हास्य रस कहते हैं। इसके अव्यय निम्न है, जैसे अस्थायी भाव हास्य रस का होता है हास्य, आलंबन होता है दूसरे की विकृति आकार, वेशभूषा, वाणी और चेष्टा आदि। किसी की बोली सुन के आपको हंसी आ जाती है, उस टाइप का होता है हास्य रस। उद्दीपन होता है हास्य रस की करने वाली चेष्टाएं। अनुभाव होता है ओठ, नाक आदि का स्फुरण, जैसे किसी का ओठ मोटा हो गया या खुला हो गया, नाक किसी का चपटा हो गया, लंबा हो गया, इस टाइप का होता है। ये सब हास्य रस के ये होते हैं आज के अनुभाव। मुख का विकसित होना। संचारी क्या होता है? आलस्य, निद्रा। एग्जाम्पल देख लिए, बिंद के वासी उदासी, तपोवत्रधारी महाबिनु नारी दुखारे, गौतमी तरी तुलसी सो कथा सुनी वे मुनिवृंद सुखारे, है शिला सब चंद्रमुखी, परसे पंद मंजुल कंतियारे, किन्हीं बलि रघुनायक जू, करुणा करी कान को पगुधारे। हास्य रस का और भी एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूँ। ओके गाइस, तो हास्य रस का मैं आपको एग्जाम्पल अभी बताता हूँ, वेट एंड वॉच। भयानक रस हम लोग पढ़ते हैं। भयानक रस क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। भयानक रस होता है किसी भयप्रद वस्तु, व्यक्ति या स्थिति का ऐसा वर्णन जो मन में भय का संचार करे, भयानक रस की व्यंजना कहलाता है। इसके अव्यय निम्न है, इसके अंग निम्न है। कौन से अस्थायी भय? भयानक का भय होता है। आलंबन होता है भयानक दृश्य। उद्दीपन होता है आलंबन की चेष्टाएं, नीरवता, कोलाहल। अनुभाव होता है कंप, संवेद, स्वर, रंग, पलायन, मूर्छा। संचारी होता है इसका आवेग, शंका, दैन, चिंता इत्यादि। उदाहरण के तौर पर देखते हैं, उधर गरजती सिंधु लहरिया, कुटिल काल की जालो सी, चली आ रही फेन उगलती, फन फैलाए बयालों की। ओके, तो ये इसका हो जाएगा भयानक रस का। यहाँ प्रलयकारी समुद्र का भयप्रद चित्रण किया गया है, अतः भयानक रस है। प्रलय काल में समुद्र की ऊंची ऊंची लहरें आलंबन है, देवगढ़ आश्रय है, भय भय जो है अस्थायी भाव अतः भयानक रस है। रौद्र रस के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। रौद्र रस का अस्थायी भाव जो होता है क्या होता है आप लोग बताइए। शत्रु अथवा अवनीत व्यक्ति की चेष्टाएं, गुरुजनों की निंदा, अपमान आदि से उत्पन्न क्रोध, विभाव आदि से संयुक्त होकर रौद्र रस में परिणत होता है। इसके अब इस प्रकार अस्थायी भाव जो होता है इसका क्रोध होता है, आलंबन होता है शत्रु, विपक्षी, देशद्रोही, गुरुद्रोही, दुराचारी व्यक्ति। उद्दीपन होता है कटु वचन, शत्रु के द्वारा किए गए अपराध। अनुभाव होता है नेत्रों की लाल होना, होठ फड़कना, दांत भींचना। संचारी इसके हो जाते हैं अमहर्ष, मोह, मद, जड़ता, गर्व, स्मृति। अब इसके उदाहरण हो जाए, बोरो शवे रघुवंश कुठार की धार में वारन बाजी सरथई, वान की वायु उड़ान के लक्षण लक्ष्य करो अरिरा समरथी। यहाँ परशुराम आश्रय है, राम लक्ष्मण आलंबन है, शिव धनुष उद्दीपन है और परशुराम की गौरित्या अनुभाव है। गर्व एवं अमर्ष संचारी है, अतः रौद्र रस की अभिव्यक्ति हुई है। अब हम लोग करुण रस के बारे में पढ़ लेते हैं। करुण रस क्या होता है? शोक नामक अस्थायी भाव विभाव आदि के संयोग से करुण रस की उत्पत्ति होती है और इसके भाग निम्नलिखित है जो मैं आपको बताया। करुण रस का अस्थायी भाव जो होता है शोक होता है, आलंबन होता है इसका प्रियजन का मृत शरीर, इष्टना संचारी होता है, निर्वेद, ग्लानि, चिंता, मोह, विषाद, विषाद दुख होता है, दैन्य। अनुभाव होता है अशुभरात, विलाप, वैवर्ण, शिथिलता और स्मृति लोप। उदाहरण के तौर पर राधो गीत गोद कर लीनो, नयन सरोज स्नेह सलील, सूची मनहु अरग जल दीनो। जहाँ जटायु की मृत्यु का प्रसंग है, यह जटायु की मृत्यु का प्रसंग है। मृत्यु जटायु आलंबन है, राम आश्रय है, ओके, राम आश्रय है। उसका जटायु का शरीर उद्दीपन है, राम का आंसू बहाना अनुभाव है, चिंता, क्रोध, स्मृति ये सब संचारी भाव है। अतः राम का शोक करुण रूप में परिवर्तित हुआ है। अब हम लोग पढ़ेंगे बीभत्स रस क्या होता है। घृणा नामक अस्थायी भाव विभाव आदि से संयुक्त होकर बीभत्स रस की परिणति होती है। इसके अव्यय निम्नलिखित है। अस्थायी भाव होता है जुगुप्सा, आलंबन होता है मांस, रक्त, अस्थि, शमशान, दुर्गंध। उद्दीपन होता है रक्त, मांस आदि का सड़ना, कुत्ते, गिद्ध आदि द्वारा शवनोचना, ये बीभत्स रस के क्या है आपके उद्दीपन भाव है। अनुभाव होता है थूकना, नाक भौं सिकुड़ना, रोमांच। संचारी हो जाएगा इसका मोह, जड़ता, व्याधि। उदाहरण के रूप में देखिए, सिर पर बैठे काग आँखी दो खात निकारत, खींचब जीवही सियार अति आनंद उर धारत। यहाँ स्थायी भाव जुगुप्सा है, घृणा है, पाठक आश्रय है, आलंबन शमशान का दृश्य है, काग द्वारा आंख निकालना उद्दीपन है। इन सबसे पुष्ट होकर जुगुप्सा नामक अस्थायी भाव बीभत्स रस में परिणत होता है। अब हम लोग अद्भुत रस पढ़ेंगे। अद्भुत रस क्या होता है? किसी असाधारण वस्तु या दृश्य को देखकर मन में विस्मय नामक अस्थायी भाव भी विभाव आदि से संयुक्त होकर अद्भुत रस में परिणत हो जाते है। इसके अव्यय निम्नलिखित है।
अद्भुत रस के अस्थायी भाव होते हैं विस्मय या आश्चर्य। आलंबन होते हैं अलौकिक या आश्चर्य उत्पन्न करने वाली वस्तु। उद्दीपन होता है आलंबन के गुण। अनुभाव होता है नेत्र फैलाना, रोमांच, संप्रभ। संचारी होता है वितर्क, भ्रांति, हर्ष, आवेग आदि। उदाहरण के तौर पर अखिल भुवन चर अचर सब हरिमुख में लखी मात, चकित भई गदगद बचन विकसित दृक पुलुकात। यहाँ माता कौशल्या आश्रय शिशुराम के मुख से सभी लोगों को देखना आलंबन है। चकित होना, रोमांच, आंखें फैलाना अनुभाव है। इन सबसे पुष्ट होकर विस्मय स्थायी भाव रूप से परिणत हो गया है। अब हम लोग पढ़ने वाले भक्ति रस। भगवत विषयक रति है, विभाव आदि से पुष्ट होकर भगवत रस में परिणत होती है। इसके अब निम्न है भगवत भक्ति रस का स्थायी भाव होता है भगवत विषयक रति। आलंबन होता है ईश्वर, देवता, गुरुजन, इष्ट। उद्दीपन होता है आलंबन का रूप भजन पूजन। अनुभाव होता है अश्रु, रोमांच, कंठावरोध, नेत्र बंद होना। संचारी भाव होता है हर्ष, आवेग, दैन्य और स्मरण। उदाहरण के तौर पर राम जपू राम जपू राम जपू बाव रे, घोर भव निध निधि नीम नाम नीच नाव रे। यहाँ आश्रय कवि तुलसीदास जी से आलंबन श्री राम जी हैं, श्री राम का गुणगान अनुभाव है तथा हर्ष संचारी भाव है। तो ओके गाइस, जितने भी रस थे मैंने पूरे ख़त्म कर दिए। अगर आपको अभी भी कम लगे तो आप लोग हमको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और कोई भी डाउट हो तो आप हमको कमेंट बॉक्स में बताइए। ओके गाइस, तो मेरा चैनल एग्जाम स्टोर, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all.